हेल दोस्तो नमस्कार आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रामा इस्टील कंपनी के बारे में दोस्तो रामा इस्टील में अभी के टाइम एक अच्छी तेजी भी बनते में नजर आई उसके बाद एक गिरावड भी हुई अगेन यहाँ पर आज के दिन अपर सर्कीट देखने को मिल रहे हैं क्या व्यू रहेगा इस टॉक को लेके वो भी इस वीडियो में समझने की कोसिस करेंगे और उसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ बे रामा इस टील लॉंग टर्म प्रपस के साब से कैसा स्टॉक हो सकता है मेरा व्यू क्या है वो मैं आपके साथ शेर करूँगा लाश्ट फाइब डेज में एक बैटर परफॉर्मेंस हमें देखने को मिला 21% तक का जंप आया लाश्ट 1 मंथ में 40% तक की तेजी हमें देखने को मिली जो कि स्टॉक लाश्ट काफी टाइम से रुका वा था अगर मैं 1 एर के बाद करूँ तो स्टॉक उपर के लेवल से गिरावट दिया काफी टाइम से हमें रुकते वे नजर आया बट उसमें एक न्यूस देखने को मिली जोइंट वेंजर होते वे नजर आया कंपनी डिफेंस में एंट्री ले लिए कंपनी ने रेनेवल एनरजी में एंट्री ले लिए इस वज़े से स्टॉक में एक बेटर परफार्मेंस हमें देखने को मिला maximum अगरा मैं आपको number बताऊं तो इस stock में 2021 के बाद एक अच्छा कासा तेजी बना उसके बाद एक काफी टाइम से stock consolidate किया 2023 के बाद stock almost अभी के time consolidate ही कर रहा था और गीरी रहा था पर जैसे ही new jai stock rocket बनते में नजर आ गया आगे के लिए क्या भी रहेगा इस stock को लेके इस company को लेके अब वो इस वीडियो में समझेंगे और उसी के साथ साथ यहाँ पर यह तेजी कहां तक जा सकती है वो भी जानने की कोशिस करेंगे तो सबसे बहुत दोस्तों अगर मैं आज की बात करूँ stock आपका open होता है 14 रुपे 36 पैसे 15 रुपे 38 पैसे का high लगाता है जो कि अपर circuit range है और वही अगर मैं बात करूँ तो stock अभी की time ASM list 1 में आ चुका है तो मेरे इसाब से कही ना कही ये volatility थोड़ी सी कम हो सकती है क्योंकि stock ASM list 1 में हमें देखने को मिलता है दूसरी बात आज volume जो हुआ है 17 करोड का हुआ है 250 करोड के value के share trade होते है maximum लोग क्या कर रहे हैं intraday में profit बनाने की कोसिस कर रहे है जैसे कि अगर आप delivery देखेंगे तो सिरफ 28% quantity ही देखने को मिल देए तो maximum हमें यहाँ पर क्या नजर आ रहा है intraday में पैसा जो है profit जो है वो book किया जा रहा है अब समझते हैं कि company में potential है या नहीं है long term purpose के हिसाब से अभी तक company यहाँ पर सिरफ manufacturing of steel pipes and tubes के business में लगी हुई थी pipes and tubes के business में लगी हुई थी बट अभी company दोस्तों defense में भी आ चुकी है और renewable में भी आ चुकी है इस news की वज़े से stock में एक अच्छा खासा jump देखने को मिला बट important दोस्तों यह है कि हाँ defense से renewable से company को कितने orders मिलते है वो यहाँ पे बहुत ज़दा important है market cap की बात की जाए 2370 करोड का market cap है और उसी के सासाथ यहाँ पे 83 का PE ratio है sector का PE कितना है sector का PE है आपका 27 का तो अभी के time PE ratio के इसाफ से sector के भी तीन गुणा उपर है और उसी के सासाथ ROC, ROE जो है वो यहाँ पे 12% and 10% की हमें देखने को मिल देए उसी के सासाथ अगर यहाँ पर मैं बात करूँ comparison company तो यह जो है रतनावनी metals, NMDC, सारदा energy इनके comparison में यह company आती है और उसी के सासाथ अगर मैं quarterly results की बात करूँ तो यहाँ पर company की जो results है वो average results है मतलब overall जो growth है वो नहीं होए यह results रुके होए है and decrease हमें देखने को मिल देखेंगे जैसे कि अगर आप sales growth देखेंगे तो last four quarters में हमें यहाँ पर company के जो results है वो year on year drop होते हैं देखने को मिले तो रही बात दोस्तो long term की long term में किसी के उपर directly हम निवेस नहीं कर सकते कि भाई company defense में renewable में जा रही है तो हम directly investment नहीं कर सकते हमें results के अनुसार दोस्तो investment करना होता है किसी भी company में future growth के इसाब से जैसे जैसे companies के result अच्छे आते हैं उस हिसाब से हम यहाँ पर निवेस कर सकते है company में अभी के time यहाँ पर wait करना चाहिए quarter two के results का and वो results देखके उसके बाद हमें यहाँ पर decision लेना चाहिए अभी के time यहाँ पर defense में renewable में गई है तो फिर margin में भी changes आएगा तो एक results का हमें normally wait करना चाहिए results उसे साब से आते हैं फिर वहाँ पर हमें decision लेना चाहिए कि हाँ क्या-क्या कुछ हो रहा है उसी के साथ अभी के time अच्छे बात यह है कि company का debt जो है वो कम किया है company ने यह हमारे लिए better है company का profit है वो एक highest level पर हमें देखने को मिल रहा है balance sheet की बात की जाए तो हमें यहाँ पर जो reserve है 18 crore से बढ़ते बढ़ते 180 crore का हो चुका है borrowings की बात की जाए तो यहाँ पर company के highest थे बट इन्हों ने अभी कम किया है और assets जो है वो दोस्तो company के बढ़ रहे 96 crore से बढ़ते बढ़ते 734 crore तक के company की जो assets है हो चुके investors में यहाँ पर promotors की holdings है वो यहाँ पर better है बट promotors थोड़ा दिरीदीर करके क्या कर रहे है कि थोड़ा rasp 수ill करने के कोसिश कर रहे है यहाँ 70 थी फिर यह नहोंने थोड़ा से exit किया सो promotors की holding ठीक है बट यह धे दिरीदीर करके थोड़ा पा record decrease कर रहे हैं, सुगज तो Rama Steel में मेरा क्या view है, मेरा long term purpose के विसाब से view ये है, कि जैसे जैसे company के results अच्छे आएंगे, वैसे वैसे यहाँ पर मैं investment करने की कोसिस करूँगा मतलब, मतलब कि यहाँ पर मालो कि अगला result अगर year on year better आया तो वहाँ पर मैं थोड़ा सा निवेस करूँगा उससे अगला result और अच्छा है, तो वहाँ पर मैं थोड़ा और निवेस करूँगा, उससे अगला result और अच्छा है, तो उस हिसाब से मैं वहाँ पर थोड़ा और investment करूँगा, इस हिसाब से मेरा जो investment है रामा स्टील में रहने वाला है अब यहाँ पर बात कर लेते हैं short term प्रपस के साब से long term का तो मैंने आपके साथ view share किया ही है short term के अगर आप बात करूँ तो recently हम एक बहुत बड़ा consolidation देखने को मिला 2023 से almost company को यहाँ पर डेड़ साल होने आया है important रजिस्टेंट है अगर यह stock 100 रूपी से पैसे के level को break करने की कोसिस कर लेता है कामियाब हो जाता है तो next यहाँ पर 20 रूपीज तक के target यह stock हमें दिखा सकता है 100 रूपी से पैसे के levels को अगर breakout देता है तो 20 रूपीज तक के levels दिख सकते हैं क्या यह 20 रूपीज के levels तक non-stop जा सकता है तो अगर 60 रूपीज का level break होता है तो यह 20 के levels non-stop जा सकता है यह मेरा short term view है बागी दोस्तों यहाँ पर important है कि अपना stop loss कहाँ पे रहेगा दिखे अभी के time अगर आप बात करो अपना stop loss रहेगा वो रहेगा 14 रूपे का stop loss मैं यहाँ पर रखूंगा and 20 रूपीज तक के मैं यहाँ टार्केट लेके बैठा हूँ अगर 16 तयासी का breakout होता है तो बागी long term का view मैं आपके साथ share किया ही है short term में जैसा कि दोस्तों मैं आपको बताया ही है breakout important है क्योंकि यह एक one year का breakout है level टूटता है तो एक अच्छे moments देखने को मिल सकते हैं बागी यह video education view के साब से था buy and sell करने से पहले अपने financial advisor से जरूर consult किजिएगा thank you